Hi, this is Ankit Tiwari और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel motivation for all.
Hello friends, आज का ये वीडियो जितने भी जो WAITING कैंडिडेट्स हैं एएलपी, टेक्नीशियन और जेई के, उनके लिए स्पेशली ये मैं बना रहा हूँ। ये मैंने एक पेपर का आर्टिकल उठाया, हालांकि ये पुराना पेपर का आर्टिकल है, लेकिन इससे हम वैकेंसीज़ के बारे में एक बार समझेंगे और आने वाला जो रिटायरमेंट है, जो 2019 में जो रिटायरमेंट हुआ है और जो 2020 में जो पूरा कंप्लीट रिटायरमेंट होना है उसके बारे में समझेंगे और क्या चांसेज है आपकी WAITING CLEAR होने का, उसका सारा पॉसिबिलिटी देखेंगे और क्यों अच्छे चांस है उसके बारे में भी मैं आपको बताऊँगा, सारा का सारा कंप्लीट इन्फॉर्मेशन दूंगा। तो आप बने रहिए, पूरा वीडियो कंप्लीट देखिए। साथ ही आज एनसीआर डिवीज़न का जो टेक्नीशियन का है, एएलपी टेक्नीशियन में जो टेक्नीशियन की पोस्ट है, उसके लिए जो WITHHELD CANDIDATES हैं उनका डिवीज़न अलॉट हुआ है। उसमें जितने भी बच्चे हैं उनका डिवीज़न अलॉट किया गया है, उसके बारे में भी आपको मैं दिखाऊंगा, वो पीडीएफ भी दिखाऊंगा। तो लॉकडाउन में भी काम चल रहा है, थोड़ा सा आप सभी को धैर्य बनाए रखना होगा। तो आइए एक बार ये पूरा कंप्लीट आर्टिकल देखते हैं। रेलवे ने बड़ी संख्या में लोगों की भर्ती करने की योजना बनाई है। रेल मंत्री पीयूष गोयल ने बुधवार को यह जानकारी दी। उन्होंने कहा कि 2021 तक रेल मंत्रालय 4 लाख से अधिक लोगों को नौकरी देगा। उन्होंने कहा कि इस भर्ती में गरीब सवर्णों को 10% आरक्षण का लाभ मिलेगा। केंद्र सरकार ने गोयल को अंतरिम वित्त मंत्रालय भी बना दिया है। वित्त मंत्री उस टाइम पे थे वो, उनको बनाया गया था, अतिरिक्त प्रभार दिया गया था। गोयल ने संवाददाताओं को बताया कि रेलवे को पंद्रह लाख छः हज़ार कर्मचारी रखने की मंजूरी है। अभी इसमें बारह लाख तेईस हज़ार लोग काम करते हैं, बाकी दो लाख बयासी हज़ार पद रिक्त पड़े हैं। रेल मंत्री ने कहा कि हमने पिछले साल रिक्रूटमेंट प्रक्रिया पर नज़र डाली, एक लाख इक्यावन हज़ार रिक्त पद भर चुके हैं। ये जो एक लाख इक्यावन हज़ार रिक्त पद हैं, इसमें जो ये भरने की बात बोली गई है, जो आपका 2018 में नोटिफिकेशन आया था एएलपी टेक्नीशियन का, जिसमें साठ बासठ हज़ार पोस्ट था, ग्रुप डी का भी था इतना ही। उसके अलावा आरपीएफ की जो वैकेंसी आई थी, आरपीएफ का पोस्ट नौ हज़ार के करीब शामिल था, और जेई का भी इसी में इंक्लूड था, जो जेई का आपका तेरह चौदह हज़ार जो भी वैकेंसी आई थी वो इंक्लूड था। तो ये पूरा एक लाख इक्यावन हज़ार ये पूरा कंप्लीट हो गया। उसके बाद अभी भी एक लाख इकतीस हज़ार पद रिक्त हैं। आने वाले दो सालों में निन्यानवे हज़ार पद खाली होंगे, क्योंकि साल 2019 और 2020 में क्रमशः तिरपन हज़ार और छियालीस हज़ार कर्मचारी रिटायर होंगे। तो ये उन्होंने पूरा इन्फॉर्मेशन दिया था। जो एक लाख इकतीस हज़ार है, इसके लिए भी रिक्रूटमेंट का नोटिफिकेशन ऑलरेडी आ चुका है आपका, जो 2019 में एनटीपीसी, पैरामेडिकल और आपका जो ग्रुप डी की आई थी। तो एनटीपीसी और आपका जो है ग्रुप डी ये तो अभी पेंडिंग पड़ा हुआ है, और इसका जो इन्होंने प्लानिंग था, इनको जो कंप्लीट करना था, उस पर ये कंप्लीट नहीं हो पाया है। तो ये सारा का सारा अभी सीट खाली है। साथ में जो निन्यानवे हज़ार और जो क्रिएट होने वाला है, ये आपका दो साल में 2019 वाला तो तिरपन हज़ार कंप्लीट हो चुका है, जो छियालीस हज़ार है ये 2020 में कंप्लीट हो जाएगा। तो टोटल निन्यानवे हज़ार और वैकेंसी क्रिएट होंगी। इसमें से नौ हज़ार का ऑलरेडी मतलब जो पास होना है वो पास हो चुका है, उसका परमिशन मिल चुका है। जो आरपीएफ की वैकेंसी नौ हज़ार और आनी है नई, उसके लिए अप्रूवल मिल चुका है, वो बता दिया गया है कि आगे जो चल के रेलवे में नौ हज़ार और वैकेंसीज आनी है। बाकी उन्होंने बताया, उन्होंने कहा कि रिक्त एक लाख इकतीस हज़ार पदों की भर्ती का पहला चरण फरवरी मार्च 2019 में शुरू होगा, जैसा कि एनटीपीसी और ग्रुप डी की जो नोटिफिकेशन आया था वो सभी को पता है। सरकार की आरक्षण नीति के अनुसार इसमें अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति और अन्य पिछड़े वर्गों के लिए क्रमशः उन्नीस हज़ार सात सौ पंद्रह, नौ हज़ार आठ सौ सत्तावन और पैंतीस हज़ार चार सौ पचासी पद होंगे। इधर गोयल ने कहा कि संसद में पारित हो चुके एक सौ तीनवें संविधान संशोधन के अनुसार दस फीसदी पद आर्थिक रूप से पिछड़े ईडब्ल्यूएस सवर्णों के लिए आरक्षित किए जाए जाएंगे। इनकी कुल संख्या तेरह हज़ार सौ के करीब होगी। यह प्रक्रिया अप्रैल मई 2020 तक पूरी कर ली जाएगी। तो आप समझिए कि एनटीपीसी और ग्रुप डी का अप्रैल मई 2020, जो अभी तत्कालिक ये मई चल रहा है, इस समय तक कंप्लीट करने की प्लानिंग थी कि इस समय तक इस वैकेंसी को कंप्लीट कर लेना है, लेकिन उसका एग्ज़ाम तक अभी स्टार्ट नहीं हुआ है। इवन एग्ज़ाम का कोई डेट तक नहीं आया है। एनटीपीसी का तो आपका स्टेटस तक, एप्लीकेशन स्टेटस स्टेटस तक जारी नहीं किया गया है। तो आप सोच सकते हैं कि आगे चल के कितना और डिले होना है इसमें। जो भर्ती का दूसरा चरण मई जून 2020 में शुरू होगा, जो उन्होंने बताया था उस समय मई जून यही जो चल रहा है अभी तत्कालिक, इसमें नया नोटिफिकेशन आना था जिसमें एलपी TECHNICIAN और जितने भी जो ये निन्यानवे हज़ार पोस्ट जो खाली होने वाले थे इसके लिए नया रिक्रूटमेंट है। इसमें ग्रुप डी को आप हटा दीजिए क्योंकि ग्रुप डी का ऑलरेडी एक लाख पोस्ट आ चुका है, तो ग्रुप डी का बहुत कम संख्या में पोस्ट होगा, ज़्यादातर एएलपी TECHNICIAN और एनटीपीसी जेई से रिलेटेड पोस्ट होंगे। तो यही सब ये निन्यानवे हज़ार है। तो इसके लिए उन्होंने बोला था कि इस समय शुरुआत हो जाएगा और इसमें S C, S T, O B C और ई डब्ल्यू एस श्रेणी में के लिए क्रमशः पंद्रह हज़ार, साढ़े सात हज़ार, सत्ताईस हज़ार और दस हज़ार पद होंगे। ये आरक्षण के अनुसार इसमें बताया गया था। तो उसके अलावा उन्होंने कई नई ट्रेन सेवाओं के बढ़ाने का ऐलान किया। आप सोचिए कि नया ट्रेन अगर चलेगा तो उसमें लोको पायलट और असिस्टेंट लोको पायलट की भी ज़रूरत होगी। तो इन सब का सारा देख के आप ये समझ सकते हैं कि आगे अभी एनटीपीसी एग्ज़ाम कराना है इनको, उसके बाद ग्रुप डी कराना है, उसके बाद जो आरपीएफ का अप्रूवल मिल चुका है वो एग्ज़ाम कंडक्ट कराना है, उसके बाद ये कोई नया नोटिफिकेशन रिलीज करेंगे। तो समझिए कि अभी कम से कम दो से तीन साल तो इसी प्रोसेस में जाएगा। उसके बाद अगर कोई नोटिफिकेशन रिलीज होता भी है तो उसको कंप्लीट करने में कम से कम दो तीन साल और लगेगा। तो आप समझ लीजिए कि अगले पाँच साल तक रेलवे को जो भी अपनी ज़रूरत पूरी करनी है वो सारी की सारी ज़रूरत waiting कैंडिडेट से ही पूरी होगी। जो भी waiting कैंडिडेट है इन्हीं से लिया जाएगा जहाँ जहाँ ज़्यादा ज़्यादा ज़रूरत होगा। इसीलिए मैं बोल रहा हूँ कि बहुत अच्छा CHANCE है। हालांकि मैं मानता हूँ TECHNICIAN वगैरह का लास्ट टाइम पूरा कंप्लीट क्लियर नहीं हुआ था, लेकिन इस बार आप उम्मीद रख सकते हैं और पॉजिटिव रहिए। साथ में ये भी बोलूँगा कि पूरी तरह से इसी पर निर्भर नहीं रहना है। अगर आप किसी अदर कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो उसको कंटिन्यू रखें, तैयारी जारी रखें, साथ में साइड में ये आपका रहेगा, चलता रहेगा। और होपफुली अब की बार बहुत अच्छा CHANCE है कि सबकी WAITING CLEAR हो जाए, वो चाहे एएलपी हैं, TECHNICIAN है या जेई हैं।
सभी के अच्छे CHANCE है क्लियर होने के, क्योंकि आगे चल के अभी इनकी वैकेंसी लगभग चार से पाँच साल तक कुछ भी नहीं होना है। नोटिफिकेशन चाहे 2022-23 में आ भी जाए, लेकिन उसको कंप्लीट होने में भी दो साल लग ही जाएंगे। आप देख रहे हैं 2018 की वैकेंसी अभी 2020 तक भी कंप्लीट नहीं हो पाई है। और आपने ये भी देखा कि 2018 की वैकेंसी आने के बाद भी 2014 का WAITING CLEAR होता है, 2019 में बहुत जगह की WAITING CLEAR हुई थी। तो इसीलिए आप सभी को घबराना रही नहीं है, बिल्कुल पॉजिटिव रहें, ठीक है। सभी की WAITING CLEAR होगी, बिल्कुल परेशान नहीं होना है। बाकी आगे हम देखेंगे, आगे waiting वालों के लिए, स्टूडेंट्स के लिए जो भी करना होगा वो सब लोग किया जाएगा, ठीक है। अगर बोर्ड वोर्ड जाना होगा वहाँ पे भी जाके बात करेंगे। तो सब बिल्कुल सभी को परेशान नहीं होना है। आइए एक बार ज़रा जो WITHHELD CANDIDATES का जो DIVISION ALLOT हुआ है उसको भी एक बार देख लेते हैं। ये RRB इलाहाबाद की तरफ से जो एनसीआर डिवीज़न जिनको मिला था, एनसीआर में इन लोगों का DIVISION ALLOT किया गया है। ये TECHNICIAN के जो WITHHELD CANDIDATES थे उसमें कैटेगरी नंबर इकतीस, चौंतीस, चौवालीस, सैंतालीस, बावन, अंठावन, फिफ्टी नाइन, सिक्सटी टू, छियासठ, एक सौ चौंतीस, एक सौ छत्तीस, एक सौ सैंतीस, एक सौ अड़तालीस और एक सौ पचपन, इन सभी का DIVISION ALLOT किया गया है। ये पूरा अलग-अलग इनको जिनको जो जो डिवीज़न मिला है, ये इनका नाम, roll number, date of birth, father name सभी दिया हुआ है। साथ में कौन सा कम्युनिटी इनको अलॉट हुआ है उसके बारे में और कौन सा DIVISION ALLOT हुआ है उसका सारा का सारा, जैसे ये झांसी, झांसी वर्कशॉप, आगरा, झांसी, ये सारा का सारा सब कंप्लीट दिया हुआ है। और ये टोटल जो स्टूडेंट्स हैं ये इनकी संख्या 51 है, तो ये इक्यावन का आया है। और अभी ALP का बचा हुआ है, जो ALP में WITHHELD CANDIDATES थे उनके भी इकसठ बासठ का क्लियर हो चुका है, उनका भी रिजल्ट आ चुका है, तो उनका भी बहुत जल्द DIVISION ALLOT हो जाएगा। अब ये एनसीआर का है, जल्दी एनआर का भी हो जाएगा जो TECHNICIAN के हैं, और एनआर में जो ALP हैं उनका भी होगा, और एनसीआर में जो ALP है उनका भी बहुत जल्दी देखने को मिलेगा। बहुत बहुत धन्यवाद।